नमस्का पीपीए 24 न्यूज में आपका स्वागत है आईए नजर डालते हैं आज की खास ख़बर पर नंदिगन पुलिश ने सोमवार को विकास कंस्ट्रक्शन के पार्टनर्स मुक्तार अंसारी की पतनी आफसा और दोनों सालों अनवर सहजाद वा सरजील रजा पुत्रगर जमसेद रजा सहित अन्यके विरुद हलका के लेकपाल चंदरशेखर राय की तहरीर पर मुकदमा दर्ज हुआ है पुलिस के मुताबिक इस मामले में लेकपाल की शिकायत मिलने के बाद मौके पर जाकर जाज परताल करने के साथ ही आवेशक विधिक कारवाई की गई थी इस मामने में मुक्तार की पत्नी और दोनों सालों का नाम भी शामिल होने के साथ ही अनि लोगों की संलिप्सता की जाज की जा रही है इसके साथ ही मुक्तार के आर्थिक सामराजी के बारे में और भी जानकारी हशिल कर पुलिस और प्रिशाशन विधिक कारवाई करने की तैयारी में बैठा हुआ है सूत्रों के मुताबिक थाना छेतर के फताहुलापूर में ताल की जमीन पर अवयत कपजा कर अपने गोदाम के लिए अवय सड़क निर्माड करने पर पुलिस ने धारा 447 आईपीसी तीन बटा बांस सारवजनिक संपत्ति छती निवारा अधिनियम 1984 के तहत मामला पंजिकरत किया है अभी तीन दिन पहले ही गाजीपूर पुलिस एवं प्रिशाशन ने फताहुलापूर इस्तित उक्त ताल की जमीन को अवयत कपजे से अवमुक्त कराया था फतेहुलापूर इस्तित ताल की जमीन पर बनाये गए अवयत चक्रोर को सदर S.D.M. अनिरुद्ध प्रताप सिंग ने पुलिस फोर्स की मवजूर्गी में पिछले 27 अगस को JCB मशीन चलवा कर ताल में मिलवाया था PPA24 TV News से गाजीपूर समादाता राहूल पटेल की ये खास रिपोर्ट